फोटो मैंने फोटो ऐसा ड्रॉ कर दिया है। इन दोनों में से तुम्हें ये पता है कि एक पैरा के लिए है, एक डाई के लिए है। कौन सा पैरा के लिए होगा, कौन सा डाई के लिए होगा, ये वन और टू में से कौन सा पैरा के लिए होगा?
तो टू डाई होगा और वन पारा पैरा।
ये जो है पॉजिटिव, पॉजिटिव है किसके लिए? पैरा के लिए। तो पैरा के लिए पॉजिटिव है तो पैरा के लिए जो है ये लीनियर, लीनियर ऑलमोस्ट होता है, जैसा अप्लाई करेंगे वैसा होगा। तो ये पॉजिटिव है तो ये वन जो है वो पैरा के लिए होगा। ये ग्राफ बनाने के लिए आ सकता है, ये पैरा के लिए होगा और ये डाया के लिए होगा, डायामैग्नेटिक, डायामैग्नेटिक, और ये हो जाएगा पैरामैग्नेटिक। ये इसका ग्राफ हो गया। अच्छा, फेरो के लिए किस टाइप का ग्राफ होगा? फेरोमैग्नेटिक में तो हम फील्ड अप्लाई करते हैं और सडनली जो है वो बढ़ता जाता है, तो ऐसा लीनियर इंक्रीज नहीं होगा। फेरो में, फेरो में लीनियर इंक्रीज नहीं होगा, फेरो में नॉन लीनियर टाइप का होगा। तो ये है फेरो के लिए, फेरो, फेरो के लिए ग्राफ कैसा हो जाएगा? यहाँ से धीरे धीरे हम अप्लाई करते जाएँगे, जैसे जैसे फटाफट जो है डोमेन ओरिएंट होना स्टार्ट होंगे तो बहुत तेजी से इसका बढ़ जाएगा ऐसे। जब सारे डोमेन ओरिएंट हो जाएँगे तो ये ऐसे जो है ये हो जाएगा, सैचुरेट हो जाएगा। इसके बाद हम बढ़ाते जाएँ बढ़ाते जाएँ, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन जो है वो कांस्टेंट हो जाएगा। तो फेरोमैग्नेटिक के लिए ग्राफ नॉन लीनियर टाइप का होगा, ऐसे फटाक से ऐसे इंक्रीज कर जाएगा। पैरामैग्नेटिक के लिए, डायमैग्नेटिक के लिए स्ट्रेट लाइन में होगा, एक का पॉजिटिव स्लोप का होगा, एक का नेगेटिव स्लोप का होगा, ये होगा। ठीक है। अब इसके अंदर अगर कितनी मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस्ड होगी, कितनी मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस्ड होगी, वो क्या हो जाएगा? Mu naught times of I. ये जो है mu naught times of I. तो ये हम मैग्नेटिक मटेरियल ले लेते हैं, मैग्नेटिक मटेरियल ले लेते हैं और उस मैग्नेटिक मटेरियल में पैरामैग्नेटिक है और डायामैग्नेटिक है, दोनों ले लेते हैं। फेरो का तो अलग ही केस है, सेम टाइप का ही है, तो बस पैरा के फॉर्मेट में ही उसको इंक्रीज कर देंगे। तो इसको जो है मैग्नेटिक फील्ड में हमने पेस्ट कर दिया, तो ये हमारा अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड था बी नॉट और ये जो है induced magnetic field B M. यहाँ पे applied magnetic field B naught, यहाँ पे इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड बी एम। तो ये हो जाएगा ऐसा ऐसा ऐसा। तो हम जनरल लिख सकते हैं कि कहीं पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा that magnetic field is equal to B naught plus B M, जितना अप्लाई करेंगे और मटेरियल के अंदर जितना मैग्नेटाइज होगा। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा mu naught into intensity P by mu B B naught, और प्लस ये जो मैग्नेटाइज होगा वो तो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, मतलब mu naught times of I.
ये मैग्नेटाइज कितना हुआ, जितना इंटेंसिटी उसकी हुई है मैग्नेटाइज फील्ड हमने अप्लाई किया हुआ, इतना फील्ड अप्लाई किया था, एच, एच अप्लाई किया था, तो इतना इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, तो mu naught H plus mu naught I, ये हो जाएगा हमारा मैग्नेटिक फील्ड। तो ये मैग्नेटिक फील्ड जो है वेक्टर स्केलर में ही लिख लेते हैं इसको, तो ये हो जाएगा म्यू नॉट कॉमन ले लेंगे, म्यू नॉट हो जाएगा H plus I, I is equal to chi into H, I जो है वो तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है अप्लाइड के, तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, और ये हो जाएगा mu naught H one plus chi, ये है बी। तो ये जो है B mu naught into H, mu naught into H is equal to magnetic field in the vacuum B naught. Magnetic field intensity क्या करते हैं, B naught by mu naught था ये, ये हो जाएगा B naught one plus chi, ये हो जाएगा B by B naught, B by B naught one plus chi. तो जो बी बाई बी नॉट जो है वो हो जाएगा mu by mu naught. भाई मैग्नेटिक फील्ड का कोई भी फॉर्मूला है तो वो तो mu naught N I by two R ऐसे कुछ का होगा, किसी के वजह से मैग्नेटिक फील्ड मान लो म्यू नॉट एन आई कर रहा हूँ, तो ये तो मैग्नेटिक फील्ड है, तो वो मैग्नेटिक फील्ड उस मीडियम में नेट मैग्नेटिक फील्ड है, तो उस मीडियम में जो मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगी वो म्यू टाइम्स कुछ हो जाएगी, म्यू टाइम्स एन आई, और यहाँ पे क्या होगा mu naught times N I, तो N I N I cancel out हो जाएगा, ये म्यू बाई म्यू नॉट, ये वन प्लस काई, और mu by mu naught is equal to just like dielectric constant, epsilon by epsilon naught is dielectric constant, वैसे ही ये हो जाएगी रिलेटिव परमिएबिलिटी। एक बार मनी मन में बोल लेना, relative <laughs> magnetic permeability, relative permeability, relative magnetic permeability mu R और ससेप्टिबिलिटी में ये रिलेशन है, mu R is equal to I one plus chi. तो क्या सबके म्यू आर बता सकते हो? पैरामैग्नेटिक के लिए क्या होगा, ये पॉजिटिव चीज है, पॉजिटिव चीज है तो वन प्लस पॉजिटिव होगा, मतलब फॉर पैरा, पैरा के लिए म्यू आर वन से थोड़ा ग्रेटर होगा। फेरो के लिए क्या होगा, फेरो के लिए म्यू आर बहुत ज्यादा होगा, वन से ग्रेटर होगा, क्योंकि ये वैल्यू बहुत ही लार्ज होती है, क्योंकि सडन डोमेन का ओरिएंटेशन होता है। डाया, डाया के लिए जो म्यू आर होता है वो वन से लेस होगा, क्योंकि ये नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव होता है तो वन से कम हो जाएगा। तो ये रिलेटिव परमिबिलिटी हो जाएंगी, ये सारे टर्म्स हो जाएंगे, ये उनके बीच में रिलेशन हो जाएगा। ये बात आ गई समझ में, उम्मीद करता हूँ कि ये समझ में आ गई होगी। आज और कल थोड़ा सा डेडिकेट कर देना, सिर्फ पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट ये पॉइंट्स को रिवाइज करने में। इसको रिकॉर्ड भी कर दिया है, अपलोड भी कर दूंगा, इन केस चाहो तो वहाँ से रिवाइज कर दोगे।
टू द पॉइंट्स, ये सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। तो ये तो हो गया पैरा एंड फेरो। अब इसमें क्या है कि इनकी जो ससेप्टिबिलिटी है वो ससेप्टिबिलिटी डिपेंड करती है टेम्परेचर पे। ससेप्टिबिलिटी डिपेंड करता है टेम्परेचर पे, क्योंकि टेम्परेचर अगर मान लो सब्सटेंस को हीट कर देंगे, हीट करेंगे तो उसमें थर्मल ओरिएंटेशन उनका बढ़ जाएगा, तो वो ओरिएंट हो जाएँगे, ओरिएंट हो जाएँगे तो उनका जो मैग्नेटाइजेशन है वो वीक पड़ जाएगा, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी उनकी खत्म हो जाएगी हीट करने से। तो हीट करने के लिए जो है एक उन्होंने क्यूरी, एक क्यूरी लॉ दिया था, क्यूरी लॉ। क्यूरी लॉ का कहना यह है कि susceptibility of ferromagnetic paramagnetic substance, paramagnetic substance, susceptibility of paramagnetic substance is directly proportional to inverse, inversely proportional to absolute temperature. ये C is called Curie constant, ये है क्यूरी कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू क्वेश्चन में दी हुई रहेगी कि अगर टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी जो है वो डिक्रीज होती जाएगी, ससेप्टिबिलिटी डिक्रीज होती जाएगी। तो यही है क्यूरी लॉ की जो ससेप्टिबिलिटी है that is inversely proportional to absolute temperature. Para के लिए, पैरा के लिए से डाया का ऑलमोस्ट वो टेम्परेचर से बहुत ही स्मॉल चेंज होता है, तो जो क्यूरी लॉ है वो सिर्फ और सिर्फ पैरा के लिए है। और फेरो के केस में भी होगा, फेरो में भी जब टेम्परेचर हम चेंज करते जाएँगे तो वो क्या होगा, वो अपनी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को लूज करता जाएगा। तो लूज करते करते एक पर्टिकुलर टेम्परेचर आएगा जिसको हम बोलते हैं क्यूरी टेम्परेचर। क्यूरी के साथ साथ ही Curie temperature, Curie temperature which is TC. At this temperature ferro सब कुछ भूल जाता है मैं कहाँ हूँ type. Ferro converts to, ferro changes to para. Ferromagnetic substance जो है ज्यादा हीट कर दिया तो वो जो है फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी लूज कर जाएगा और वो पैरामैग्नेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा। जब पैरामैग्नेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा तो उसकी ससेप्टिबिलिटी जो है डिपेंड करेगी टी, जो भी उसका टेम्परेचर है, क्यूरी टेम्परेचर के बाद का जो डिफरेंस है T minus T C. Curie temperature for iron, जो आयरन है, आयरन के लिए क्यूरी टेम्परेचर वो 1043 केल्विन के आसपास होता है, क्यूरी टेम्परेचर फॉर आयरन। मतलब इस रेंज में है, इस रेंज में अगर आयरन को हीट कर देंगे तो उसकी ससेप्टिबिलिटी जो है इस इक्वेशन, क्योंकि अब तो वो पैरामैग्नेटिक बन गया। और क्यूरी लॉ किसके लिए है? क्यूरी लॉ पैरामैग्नेटिक के लिए है। पैरामैग्नेटिक में ये लीनियर वेरिएशन होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल, बाकी में फेरो में क्या होता है वो नॉन लीनियर टाइप का वेरी करता है, तो उसके लिए कोई जो है रिलेशन उन्होंने बताया नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ पैरा के लिए बताया कि अगर फेरो है तो फेरो को हीट करते करते टीसी तक अगर लेके चले गए तो वो पैरा में कन्वर्ट हो जाएगा। अब फिर वो जो पैरा की तरह से बिहेव कर रहा है वो इस पे। अब जो टेम्परेचर है minus critical temperature, Curie temperature, वो हो जाएगा susceptibility of that ferromagnetic material. ठीक है, तो ये हमारा क्यूरी लॉ है जो कि ससेप्टिबिलिटी के वेरिएशन को बताता है। तो अगर कोई पूछता है susceptibility depends on material, temperature, both, none, तो आंसर क्या हो जाएगा, ये डिपेंड करता है टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है अकॉर्डिंग टू क्यूरी लॉ, और वो जो है उस पर भी डिपेंड करता है। तो अब हमारा जो है hysteresis, hysteresis curve last point है। हिस्टेरिसिस कर्व जो है फेरो के बारे में सोचो, बिल्कुल लास्ट पॉइंट है एकदम। हमने क्या किया था, I versus H graph. I versus I क्या था, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन, और एच क्या है, एच जो है वो है अप्लाइड फील्ड है। तो इसमें हमने देखा था कि जब फेरोमैग्नेटिक में हम फील्ड अप्लाई करते गए, फील्ड अप्लाई करते गए, फील्ड अप्लाई करते गए, तो ये नॉन लीनियरली ऐसे इंक्रीज करता है, नॉन लीनियरली इंक्रीज करके ये कुछ सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच जाएगा। जब ये सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच गया, उसके बाद हम फील्ड कितना भी बढ़ा लें इसके सेहत पे कोई असर नहीं होगा, ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टी अपनी अक्वायर कर चुका है। अब जैसे मान लो कि हमने क्या किया कि एक आयरन पीस को किसी मैग्नेट के कांटेक्ट में ला दिया। जैसे मान लो ये मैग्नेट था, यहाँ पे कोई आयरन पीस हमने इसके कांटेक्ट में ला दिया। अब कांटेक्ट में ला दिया तो वो क्या हुआ, वो जो है मैग्नेटिक प्रॉपर्टी हो गया। अब वो अट्रैक्ट करने लगेगा, नेल्स वेल्स को, किसी भी आयरन पीस को अट्रैक्ट करना स्टार्ट कर देगा। तो ये वो वाली स्टेज है। अब वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी अक्वायर कर लिया। तो अब अगर बहुत सारी ऐसी सिचुएशन होती है जहां पे कंटिन्यूअसली मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन फेस करता है मटेरियल, जैसा कि एक याद होगा कि ट्रांसफार्मर में मैंने बताया था, उसमें बोला था कि ये चीज एक्सप्लेन करूंगा MAGNETISM AND MATTER में। तो ट्रांसफार्मर का जो फेरो सॉफ्ट आयरन कोर था वो बार-बार एसी के करंट के वजह से वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड में था, और उस मैग्नेटिक फील्ड के वजह से बार-बार वो ओरिएंट रीओरिएंट ओरिएंट रीओरिएंट हो रहा था। तो अब ये जो मैग्नेटाइज हो गया फेरोमैग्नेटिक, हम क्या करते हैं कि अगर इसको डीमैग्नेटाइज करना स्टार्ट करते हैं, मतलब क्या है कि एक्सटर्नल फील्ड को डिक्रीज करना स्टार्ट करते हैं। तो जब एक्सटर्नल फील्ड को डिक्रीज करना स्टार्ट करते हैं तो ये डिक्रीज करते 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 जो है इस टाइप का पाथ फॉलो करता है। एग्जैक्टली सेम पाथ फॉलो नहीं करता है। मतलब क्या हुआ कि मतलब अगर हम मैग्नेटिक फील्ड हटा भी देते हैं, ये चुंबक ये जो है आयरन को वहां से हटा दिया, तो इसका मतलब नहीं कि वो तुरंत जो है वो हो गया, उसके पास कुछ प्रॉपर्टी बची रह जाती है मैग्नेटाइजेशन की, कुछ इंटेंसिटी बची रह जाती है। तो इसको हम बोलते हैं जो इंटेंसिटी बची हुई है, इट इज कॉल्ड रिटेंटिविटी।
रिटेंटिविटी। रिटेंटिविटी इतनी रिटेन्ड है उसके अंदर, इतनी मैग्नेटिक फील्ड रिटेन्ड है, सब कुछ हट गया तो भी, ठीक है। कॉन्सेप्चुअली अगर तुम सीखे हुए हो भाई, कुछ रिवाइज नहीं किए, सब कुछ भूल गए, तो जो बचा हुआ है तुम्हारे माइंड में concept, that is called retentivity है उसकी। किसी मटेरियल की रिटेंटिविटी ज्यादा होगी, किसी के मटेरियल कम होगी, वो मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेगा। अब इस रिटेंटिविटी को, बचे हुए फील्ड को जीरो करने के लिए जो मैग्नेटिक इंटेंसिटी अब अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई करना पड़ेगा। देखो ये नेगेटिव में आने लगेगा। नेगेटिव का मतलब क्या है कि पहले हमने उसको ऐसे ऐसे प्लेस किया था, अब जो बचा हुआ है उसको भी खत्म करना चाहते हैं, तो हम फील्ड को क्या करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये जो है अपोजिट डायरेक्शन में अप्लाई करना पड़ेगा ऐसे बचे हुए को खत्म करने के लिए। तो ये जो हो जाएगा बी, रिटेंटिविटी को जीरो करने के लिए जो हमारी मेहनत लगी, जो हमारी फील्ड लगी, that is called coercivity, coercivity, coercivity. तो ये जो है क्या हो गई, ये जीरो हो गई, ये जीरो हो गई। फिर से मान लो हम ये कंटिन्यू कर गए, तो कंटिन्यू करते करते जो है ऐसा ये अपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में ऐसे फिर से सैचुरेट हो जाएगा। अपोजिट डायरेक्शन में सैचुरेट हुआ तो फिर से क्या किया, फिर से हमने उसको अगर इसी को फिर से डीमैग्नेटाइज करना स्टार्ट करते हैं तो फिर से वही आ जाएगी, फिर से ये क्या हो जाएगी, ये रिटेंटिविटी बन जाएगी, उस रिटेंटिविटी को जीरो करेंगे तो ये कोर्सिविटी बन जाएगी, और फिर से करते करते वो वापस ऐसे पहुंच जाएगा। ठीक है, ये बढ़िया डिजाइन बन गया है बिल्कुल बोंगरैम टाइप का या बर्ड टाइप का, ऐसे यहाँ पे अगर कर दें तो। तो ये है इसका हिस्टेरिसिस कर्व, हिस्टेरिसिस कर्व। तो हिस्टेरिसिस कर्व में बार बार क्या हो रहा है, मैग्नेटाइज डीमैग्नेटाइज मैग्नेटाइज डीमैग्नेटाइज। तो जिसका जो इसका एरिया होता है, area is directly proportional to heat loss, क्योंकि वर्क तो करना पड़ रहा है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड वर्क कर रहा है डाइपोल को इधर उधर करने में बार बार, तो वो वर्क कहाँ जाता है, हीट में जाता है। तो हीट में जाता है तो वो जो मेजर्ड है, मेजरमेंट है, वो जो एरिया है इसका, this area is directly proportional to heat loss. तो इसमें हमें क्वेश्चन पूछा जाता है कि which type of material is suitable for permanent magnet, permanent magnet versus electromagnet. Permanent magnet, तो परमानेंट मैग्नेट में खुद सोचो क्या रिक्वायर्ड है, कि क्या वो जब तक मैग्नेटिक फील्ड के कांटेक्ट में रहे तब तक तो वो हीरो रहे, उसके बाद फील्ड हटा दे तो जीरो हो जाए, बिल्कुल ऐसा नहीं है। परमानेंट मैग्नेट में वो प्रॉपर्टी होनी चाहिए, हमेशा मैग्नेटिक प्रॉपर्टी मुझे चाहिए। तो ऐसे केस में हमें क्या प्रेफर करना चाहिए, हाई रिटेंटिविटी और लो रिटेंटिविटी?
परमानेंट मैग्नेट में मैग्नेटिक फील्ड होना ही चाहिए भाई, हमेशा होना चाहिए। फील्ड हटा दें तो भी उसमें मैग्नेटिक फील्ड रहे, यही तो चाहिए। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी हमेशा हमेशा चाहिए। तो इसमें क्या चाहिए, हाई रिटेंटिविटी होनी चाहिए या लो रिटेंटिविटी है? अरे
High retentivity.
High, high retentivity, high मतलब वो रिटेंटिविटी क्या है, जो बची हुई फील्ड है, फील्ड हटाया तो जो बच गया, दैट इज रिटेंटिविटी। जैसे फॉग वाला ऐड आता है ना, सब कुछ तो उड़ गया लेकिन फॉग बच गया, उसी टाइप से ये अगर मैग्नेटिक फील्ड हटा दिया तो जो उसके अंदर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बची हुई है दैट इज कॉल्ड रिटेंटिविटी। तो मैग्नेटिक जो परमानेंट मैग्नेट है उसकी जो है हाई रिटेंटिविटी होनी चाहिए, और हाई रिटेंटिविटी होगी तो ऑब्वियसली क्या होगी, हाई कोर्सिविटी भी होगी। कोर्सिविटी, कोर्सिविटी यहाँ पे क्या है, लो रिटेंटिविटी होनी चाहिए। लो रिटेंटिविटी किसके लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए। इलेक्ट्रोमैग्नेट का क्या यूज है भाई, इलेक्ट्रोमैग्नेट को टेम्पररी मैग्नेट टाइप से बिहेव करना है। जैसे मान लो कोई भी मैग्नेटिक ब्रेक व्रेक है तो मैग्नेटिक ब्रेक अप्लाई करना है, तो जब हम मैग्नेटिक फील्ड आए तब वो मैग्नेट बन जाए और ब्रेक अप्लाई करें, उसके बाद फिर हम हटा दें, सोर्स हटा दें, तो वो जो है डीमैग्नेटाइज हो जाए। मतलब उसको तुरंत मैग्नेटाइज होना है और तुरंत डीमैग्नेटाइज होना है। तो तुरंत मैग्नेटाइज और तुरंत डीमैग्नेटाइज होना है तो ऐसे केस में लो रिटेंटिविटी होनी चाहिए कि ऐसा जब डीमैग्नेटाइज होना है तो भाई ऐसा नहीं कि वो चुंबक की तरह से एक्ट करा, ब्रेक जो है परमानेंट लग गया। तो लो रिटेंटिविटी और लो कोर्सिविटी होनी चाहिए। तो ये प्रॉपर्टी जो है, और उसमें लॉस भी कम होना चाहिए, लो लॉस भी होना चाहिए, और इसमें जो है हाई लॉस तो नहीं बोल सकते हैं बट हाई लॉस हो सकता है कि अब उसको करने में हाई लॉस होगा। तो लो लॉस होने का मतलब क्या है, ये जो एरिया है वो छोटू सा होना चाहिए इसका, और ये एरिया क्या होगा, इसमें जो है थोड़ा बड़ा सा एरिया होना चाहिए। तो इसका आयरन है सॉफ्ट आयरन। सॉफ्ट आयरन का मतलब वो आयरन जो सॉफ्ट हो वो नहीं, जो इजीली मैग्नेटाइज डीमैग्नेटाइज हो जाता है उसके लिए हम बोलते हैं सॉफ्ट मटेरियल। फील्ड हटाए तो ये सॉफ्ट आयरन, और ये हार्ड आयरन नहीं, ये जो है स्टील, स्टील या और भी जो मटेरियल है। तो इसलिए जो है आ, ये सब करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं क्या, ट्रांसफार्मर में, ट्रांसफार्मर में सॉफ्ट आयरन यूज़ करते हैं। ठीक है, ट्रांसफार्मर में सॉफ्ट आयरन यूज़ करते हैं। तो ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये सारी प्रॉपर्टीज़ क्विकली रिकॉल करके रिकलेक्ट कर लेते हैं।
तो ये वही सारी जो है बस एक टैबलेटेड फॉर्म में है, सो दैट कि थोड़ा सा अच्छे से लिखा हुआ रहे, उसको जो है ज़रूरत पड़े तो अपने पास रखे रहोगे, इसको याद रखता रहना है, रिवाइज करते रहना है। फाउंड नॉर्मली इन सॉलिड्स, ये सब जो है सॉलिड लिक्विड गैस कुछ भी हो सकता है, ये सॉलिड लिक्विड गैस हो सकता है, नॉर्मली ये सॉलिड्स में होते हैं। ये जो है ट्रांजिशन मेटल्स होते हैं, जो भी आयरन कोबाल्ट निकिल, ये सारे जो इसके अलॉय होंगे वो हो जाएंगे ferromagnetic substance. Aluminium, oxygen, oxygen, platinum, वाइटिनम, ये हो गए, ये, ये गोल्ड वोल्ड जो भी होते हैं ये सब है। अब ये universal property, not universal, not universal. Universal property का मतलब क्या है? डायमैग्नेटिज्म सबके अंदर होता है, मतलब सबके अंदर तो कुछ पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे ही, पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो वहां पे कुछ ना कुछ इंडक्शन होगा, बट वो इंडक्शन बहुत ही स्मॉल अमाउंट में होता है, इसलिए इस ये बोला गया है कि it is the universal property, ये हमेशा होता है। Can be explained on the basis of orbital motion of electron. वही है इलेक्ट्रॉन्स मतलब जो करंट कैरिंग लूप होते हैं, करंट कैरिंग लूप के वजह से जो भी मैग्नेटिक मोमेंट आता है, तो इलेक्ट्रॉन के मोशन के वजह से can on explain on the basis of domain theory, ये जो है डोमेन थ्योरी के बेसिस पे कर सकते हैं। ये वही चीज़ है जो अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड है वो इंड्यूस के इंड्यूस जो है अप्लाइड के अपोजिट होगा, यहाँ पे इंड्यूस जो है इसके जो है सेम डायरेक्शन में होगा, यहाँ पे भी सेम डायरेक्शन में होगा, बट स्ट्रांगली मैग्नेटाइज, ये जो है स्ट्रांगली मैग्नेटाइज, तो स्ट्रांगली मैग्नेटाइज। तो ये, ये हटा दूंगा कि ज़्यादा वो ना हो। ये देखो वो टेस्ट, यूट्यूब वाला जो है डायमैग्नेटिक रिपेल हो रहा है, डायमैग्नेटिक डाउन जा रहा है, पैरामैग्नेटिक जो है अप जा रहा है, फेरोमैग्नेटिक वैसे तो लिक्विड में होता ही नहीं है तो ये तो एक तरह से सही नहीं है, बट, अ, फिर भी मान लो है तो क्या कर सकते हैं, बोल देंगे कि और ऊपर चला जाएगा। यहाँ पे susceptibility is very low, susceptibility low but positive, यही चीज़ है कि ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है। रिलेटिव परमेबिलिटी स्मॉल है, ये ये है, इसकी रिलेटिव परमेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा लार्ज है। ये जो देखो कंपेरेटिव फील्ड लाइंस का ग्राफ दिया हुआ है। अब ये टेम्परेचर के ऊपर डिपेंडेंसी जो है डायमैग्नेटिक का ऑलमोस्ट कांस्टेंट ही रहता है। क्यूरी लॉ, क्यूरी ने कुछ बताया नहीं, डायमैग्नेटिक ऑलमोस्ट टेम्परेचर से इंडिपेंडेंट होता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट ये पैरामैग्नेटिक का फर्क पड़ता है, वन बाई टी सी होता है क्यूरी लॉ से, क्यूरी लॉ। और यहाँ पे फेरोमैग्नेटिक के लिए भी क्यूरी लॉ है, बट कब, क्रिटिकल टेम्परेचर के, सॉरी क्यूरी टेम्परेचर के बाद, क्यूरी टेम्परेचर के बाद one minus T minus T C. तो फेरोमैग्नेटिक का ऐसा ही ग्राफ हो जाएगा, वही ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। ये हिस्टेरिसिस कर्व है, ये देखो ये सब ओ ए और ओ बी जो है रिटेंटिविटी है, रिटेंटिविटी है और रेसिडुअल मैग्नेटिक फील्ड है।
और ये स्टील है, और ये पॉइंट्स हैं, ये दो चार पॉइंट्स तुमको area of hysteresis loop is large, thus the energy loss, high energy loss, low energy loss. ये स्टील और सॉफ्ट आयरन में क्वेश्चन इस पे जरूर ही आता है, मान लो जरूर मतलब जरूर। MAGNETISM AND MATTER में से क्वेश्चन आना है तो एक क्वेश्चन इसी में से आ जाएगा। ये प्रॉपर्टी जो है लो रिटेंटिविटी है, लो कोर्सिविटी है। अब ये फेरोमैग्नेटिक है तो भाई high, high magnetic permeability, high magnetic permeability mu R जो है ज़्यादा है, आई और एक्स भी ज़्यादा है। रिलेटिवली लेस परमिबिलिटी, लेस बोलना ठीक नहीं रहेगा, रिलेटिवली लेस इसके कंपैरिजन में। मैग्नेटाइजेशन डीमैग्नेटाइजेशन आर डिफिकल्ट, डिफिकल्ट ऐसा नहीं कि तुरंत आया और तुरंत जीरो हो गया। यहाँ पे मैग्नेटाइजेशन डीमैग्नेटाइजेशन इजी, इसीलिए तो इसको किसमें यूज करते हैं, इसको ट्रांसफार्मर में भी यूज करते हैं। ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर फेरो क्यों यूज करते हैं, फेरो यूज करते हैं कि फ्लक्स लीकेज को अवॉइड करें, मैग्नेटिक फील्ड लाइन को अट्रैक्ट करें। सॉफ्ट आयरन क्यों यूज करते हैं, हिस्टेरिसिस लॉस को मिनिमाइज करने के लिए। यूज फॉर मेकिंग, देखो last application use for making electromagnet, thereby use in the dynamo transformer, ये सब पॉइंट्स यहाँ पे लिखा हुआ है। और यहाँ पे जो use for the making permanent magnet, use in the loud speaker microphone, जहाँ पे परमानेंट मैग्नेटिक चीज चाहिए। तो भाई ये हमारा जो है चैप्टर नंबर 5 हो गया कंप्लीट, चैप्टर नंबर 5 हो गया कंप्लीट। तो।